नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। हम लोग भी बहुत अच्छे हैं। स्वागत करती हूँ अपने सारे दोस्तों का आपके अपने ही चैनल मीसहेली पर। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ मात्र एक कप गेहूँ के आटे से सुपर टेस्टी हेल्दी नाश्ता की रेसिपी, जिसे आप एक बार बना लेंगे तो यकीन मानिए आप इसे हर रोज़ बनाना चाहेंगे। आपके घर में इसे बनाने का रोज़ ही फरमाइश आएगा। आज मैं बस एक चीज़ों से, सिर्फ गेहूं के आटे से ही आपको इतना टेस्टी नाश्ता बना के दिखाऊंगी कि आप इसे देखने के बाद बिना बनाए रह नहीं पाएंगे। तो कल है संडे, तो इसी नाश्ते को आप ज़रूर बनाइएगा फ्रेंड। तो यहाँ पर मैं एक कप गेहूं के आटे को अच्छे से छान के और ले ली हूँ। इसमें कुछ भी हमें मिक्स नहीं करना है। यहाँ पर ली हूँ आठ से दस करी पत्ता और दो हरी मिर्ची को बारीक कट करके ले ली हूँ। अब इसमें जो मिर्ची और जो हल्का फुल्का सा मसाला डालूंगी वो आप अपने पसंद से डालिएगा। यदि आप बच्चों के लिए बनाएंगे, मिर्ची डालना नहीं चाहते हैं तो आप देख लीजिएगा कि क्या इसमें आपको डालना है। कड़ी पत्ता को सबसे पहले छोटा-छोटा करके बारीक कट कर लेना है। वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। फ्रेंड्स, चैनल पर पहली बार आए हैं, हमारी बनाई हुई रेसिपी आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, तभी तो अगला वीडियो हमारा आप तक जा पाएगा और आप हमारे वीडियो को देख पाएंगे। अब यहाँ पर चढ़ा ली हूँ पैन को चूल्हे पर और इसमें डाली हूँ मात्र एक चम्मच तेल। तो यहाँ पर सरसों का तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप किचन में जो भी तेल यूज करते हैं आप कर सकते हैं। इसमें डालना है, जब हल्का सा तेल गर्म हुआ है तो एक छोटा चम्मच जीरा, और जीरा को थोड़े थोड़ा सा पकने देना है। जीरा हमारा पक चुका है। अब इसमें डाल देना है बारीक कटा हुआ करी पत्ता। आप इसके जगह पे चाहे तो धनिया पत्ती भी डाल सकते हैं। और साथ में दो से तीन हरी मिर्ची को कट करके डाल दी हूँ। मसाला का कलर को आपको चेंज नहीं करना है। और इसमें डाल देना है एक कप पानी। एक कप आपके पास गेहूं का आटा है तो आप एक कप ही पानी डालें उसी कप से। साथ में डाली हूँ चुटकी भर हल्दी पाउडर, चुटकी भर गरम मसाला, थोड़ा सा रेड चिली पाउडर। ये कश्मीरी रेड चिली है फ्रेंड्स, क्योंकि हरा वाला भी इसमें डला हुआ है। अब सारे चीज़ को अच्छे से हमें पकाना है पानी के साथ। थोड़ा सा इसमें अदरक डाल देती हूँ ग्रेट करके, कद्दूकस करके। इसका फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा अच्छा आएगा आपके नाश्ते में। वीडियो को भर भर के प्यार दीजिएगा फ्रेंड, तभी तो मैं और भी आपके साथ रेसिपी शेयर कर पाऊँगी। अब इसमें डालना है हमें एक छोटा चम्मच के इतना तिल, सफ़ेद वाला तिल आपके पास है तो ज़रूर डालें। और स्वाद के अनुसार इसमें नमक डाल दी हूँ पहले। नमक डालने के बाद इसे एक बार अच्छे से हमें मिक्स करना है।
जिस भी कप या कटोरी से आप आटा ले रहे हैं, नाप के लीजिएगा, उसी कप या कटोरी से आपको एक बार पानी डालना। एक कप आटा है तो एक कप ही पानी आपको डालना है पैन में। तो यहाँ पर एक छोटा चम्मच डाली हूँ सफ़ेद तिल और थोड़ा सा चिली फ्लेक्स। इससे हमारा नाश्ता देखने में बहुत ही सुंदर लगेगा। पानी हमारा तैयार हो चुका है, अब डालना है इसमें आटा। जब आप आटा डाल रहे हैं तो गैस के आँच को लो कर दें, कम कर दें और बहुत अच्छे से पानी के साथ हमें आटे को मिक्स कर लेना है। दबा दबा के थोड़ा सा छोलनी को जो आप चला रहे हैं उससे दबा दबा के मिक्स करें, जो अंदर में पानी पड़ा हुआ है उसमें आटा जो है बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएगा। आप एक कप में एक कप डालते हैं पानी तो ना ही आटा में पानी ज़्यादा होगा ना ही कम होगा, एकदम बराबर से आटा आपका तैयार हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, आपको नमकीन बनाने हैं, जैसे कि गेहूँ के आटे की सेव नमकीन बनाने हैं, बिना मशीन बिना सांचे का, एकदम आसान तरीके से। आपको वीडियो का लिंक चाहिए होगा तो कमेंट कीजिएगा, मैं वीडियो का लिंक आपको दे दूँगी। बहुत ही आसान तरीके से गेहूँ के आटे की सेव नमकीन बना के दिखाई हुई हूँ। ज़्यादातर हमारे चैनल पर आपको नमकीन पापड़ चिप्स इसी सब का रेसिपी मिल मिलेगा। आप नए हैं तो एक बार चेकआउट ज़रूर कीजिएगा। अब पैन में से आटे को निकाल ली हूँ नीचे और देखिए कितना ही आटा हमारा बढ़िया से एकदम लग चुका है और बिल्कुल भी ये चिपचिपा नहीं है। देख पा रहे हैं, अभी हल्का सा ये गर्म है, इतना गर्म है कि आप इसे हाथ से अच्छे से टच कर पाए। अब थोड़ा सा तेल लगा के आटे को मसल के आपको थोड़ा चिकना कर लेना है। तो देखिए इसी तरीके से, क्योंकि पैन में तो आटा गूँथा नहीं गया है, इसके लिए यहाँ पर मैं अच्छे से गूँथ लेती हूँ आटा को। अब इसमें से हमें दो लोई कर लेने हैं बराबर से, क्योंकि आटा ज़्यादा है तो एक बनाऊंगी तो बहुत ज़्यादा मोटा हो जाएगा। तो इसका दो टुकड़ा कर लेती हूँ और एक लोई को इस तरीके से गोल करना है। गोल करने के बाद इसे बेलूँगी। तो चलिए यहाँ पर बेल के आपको दिखाती हूँ। इसे बहुत ज़्यादा आपको पतला नहीं बेलना है, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं बेलना है। थोड़ा सा आटा लगा लीजिए इसके ऊपर। आटा लगाएंगे तो ये बहुत ज़्यादा और भी खस्ता बनेगा और आपको कोई दिक्कत भी नहीं होगा। आपको अलग से कुछ भी नहीं बनाना है, मात्र एक कप गेहूं के आटे से बना हुआ ये नाश्ता सभी कोई को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा, क्योंकि जब मैं बनाई थी तो हमारे घर में भी सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आया था। देखिए थोड़ा सा मोटा इसे रखना है। अब इसका किनारे को अच्छा सा शेप देने के लिए यहाँ पर ढक्कन का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप कोई भी देखिए, आप चाहे तो ऐसे भी छोड़ सकते हैं, नहीं तो आपके पास ऐसा कुछ स्टील का है डब्बा का ढक्कन तो आप इसे कट कर ले, जिस जिससे कि इसका किनारा एक जैसा हो जाए और देखने में और भी हमारा नाश्ता सुंदर लगे। तो चलिए कट कर देती हूँ। और किनारे का जो आटा फालतू का है उसे हटा लेना है, बचे हुए आटे के साथ फिर से इस्तेमाल कर लेना है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब इसे काटने का तरीका बताती हूँ।
तो देखिए कितना गोल मटोल सा हमारा जो है ये नाश्ता का शेप आ गया है। अब इसमें कोई आपको दिक्कत नहीं होगा। अब इसका शेप आप जैसा चाहते हैं वैसा कट कर सकते हैं। सबसे सुंदर शेप है जो कि मैं आपको दिखा रही हूँ। इसे काटने के लिए आप चाकू का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं पिज़्ज़ा कटर से इसे कट कर रही हूँ। इसे बहुत ही आसानी से कट जाता है। बराबर करके दो टुकड़ा की हूँ, फिर इसका बराबर से चार टुकड़ा, फिर इसका बीच से इस तरीके से करके फिर इधर से हमें काट देने हैं। तो इसी तरीके से इसे तिरछा तिरछा करके बहुत अच्छे से कट करके तैयार कर ली हूँ। अब निकाल लेना है तो आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल भी ये चिपचिपा नहीं है। गेहूँ का आटा है तो ये पहले से पका हुआ है। अब इसे पकने में भी ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। और नाश्ता का शेप एकदम एक जैसा आया है। तो चलिए दूसरा भी बचा हुआ को इसी तरीके से बना के तैयार कर लेती हूँ। फिर आपको बताती हूँ कि इसे बनाना कैसे है। तो देखिए फ्रेंड्स, सारे नाश्ते को कट करके तैयार कर ली हूँ। अब चलिए बना के दिखाती हूँ। नाश्ता बनाने के लिए यहाँ पर पैन में थोड़ा सा तेल डाली हूँ, बहुत ज़्यादा तेल नहीं, थोड़ा सा ही तेल डाली हूँ, आप देख पा रहे होंगे। अब इसमें एक बार में जितना नाश्ता आ जाए उतना आप इसमें डाल के और अलट पलट करते हुए इसका कलर चेंज होने तक और अच्छे से खस्ता होने तक आपको पकाना है। गैस के आंच को मीडियम रखिए और आराम से इसे अलट पलट करते हुए इसका कलर चेंज होने तक, जब ये पक जाएगा तो खुद ब खुद खस्ता हो जाएगा। तो आप इतना देर तक इसे पका ले। तो फ्रेंड्स, अच्छा लगा वीडियो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, भूलिएगा नहीं। और आपको तरह तरह की सब्ज़ी की रेसिपी चाहिए जिसमें आप सूरन की सब्ज़ी हमारे तरीके से बनाना चाहते हैं तो आप हमारे सेकेंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपको चैनल का लिंक चाहिए होगा तो कमेंट कीजिएगा, मैं लिंक दे दूँगी सेकेंड चैनल का, और उस, उसे भी आप सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि उसमें बहुत सारे सब्ज़ी की रेसिपी मैं डालती हूँ। इस वाले चैनल पर ज़्यादातर हमारा नमकीन का ही रेसिपी, पापड़ का रेसिपी ही आता है, लेकिन उस वाले चैनल पर हर तरह की रेसिपी आपको देखने को मिलेगा। तो देखिए अब नाश्ता का कलर चेंज हो चुका है। देखिए इसी तरीके से जब इसका कलर अच्छा सा आ जाए तब आपको नाश्ते को निकाल लेना। इससे क्या होता है, ऊपर से एकदम खस्ता बनेगा और अंदर में जब आप खाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा एकदम सॉफ्ट लगेगा। तो इसी तरीके से सारे नाश्ते को हमें बना लेने हैं फ्रेंड्स। और बनाने के बाद आप इसे अपने मनपसंद किसी भी चटनी के साथ खा सकते हैं, हरी चटनी के साथ, टोमेटो सॉस के साथ। तो चलिए सारे बना के दिखाती हूँ।
तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर बनके तैयार है हमारे सुपर टेस्टी नाश्ता। और ऐसा है देखने में आपको लग रहा होगा सिंपल सा, लेकिन काफ़ी हेल्दी और टेस्टी है, तो इसे आप ज़रूर बनाइएगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलती हूँ अगले वीडियो में फिर से एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.